नगर्पिकास मंत्रिये के शर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स से मुलाकात की है लखनाउस इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहें कल रात अपने आवास पर मुलाकात की मंत्रिये के शर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स को सम्मानित किया सिंगापूर डेलिकेट्स को शौल देकर सम्मानित किया नगर विकास मंत्री एक शर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स से मुलाकाद की है लगना उस इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कल रात अपने आवास पर मुलाकाद की मंत्रिय के शर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स को सम्मानित भी किया सिंगापूर डेलिकेट्स को शॉल देकर सम्मानित किया लगनाओ से बड़ी खबर बता रहे हैं अगर विकास मंत्रिय के शर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स के साथ मुलाकात की है कल रात अपने आवास पर मुलाकात की मंत्रिये के श्यर्मा ने सिंगापूर डेलिकेट्स को सम्मानित भी किया लोक निर्माड मंत्री वा मंदल प्रभारी जितिन पुरसाद की एहम बैठक लखनाउ से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जितिन पुरसाद आज अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे खूड़ा प्रबंधन श्ट्रीट लाइट और ट्रैफिक विवस्था को लेकर चर्चा होगी आज दुपहे ढ़ाई बजे बैठक होगी जितिन पुरसाद आधिकारियों के साथ आज बैठक करेंगे क्या कुछ पूरी जानकारी है इसको लेकर जितिन पुरसाद आज अधिकारियों के साथ भाई बजे बैठक करने वाले हैं जो बैठक के कुड़ा पर बंदन श्ट्रीट लाइट और ट्रैफिक वरस्था पर भी होगी जब इसके पहले पी जब कल की अगर बात जिया थे कल दो पर एक बजे वो ओचक जो है वो ट्रैफिक वरस्था और सड़को की इस सिटी को देखके वो दोरे पर निकले ते सायर में को लेकर चाहे हुई है जिस पाद एक आहम बेचा समय हुई है धन्यवाद भी वेक्ता माम जानकारियों के लिए वास्त महकमे की बड़ी लापरवाही सामने आई है गोंडा से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जिम्मेदारों ने ही शगुन किट में खेल किया है शगुन किट गोटाले मामले में कई लोग डोशी पाए गए हैं इस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं पंद्रा साल से काम कर रहे टीपी जैसवाल डोशी पाए गए गए हैं है गोंडा से बड़ी खबर कि भीपग में कि भीडू अजित्त जो सगुन किट खरीदे गए थे करीब 12,508 सगुन किट खरीदे गए थे और ये सगुन किट परिवार नियोजन के लिए नवीवाहिता को मिले थे जिसके करीब 27,5760 रुपए से अवंटित किये गए थे लेकिन जब खबरें चली और जब अधिकारियों के संग्यान में आया तो अधिकारियों के जाच में ढुरिस केंर संगले जब साथ एक और अधिकारी हैं जो इसमें घृत याम दोसी मोने पाए घए गया है, बैकिनिस में खास बात है कि करीब 14 क 15 साल से जो डिक्सी फियमों है टीबी जैस्वाल वो अभी पी जम्य हुए है जी महीं हुए है धन्यबाद राशित तमाम जानकारियों के लिए अतीक एहमत की लखनओ एस पी एम एले कोट में पेशी आज बड़ी खबर आपको बता रहे हैं देवरिया जेल में लखनओ के कारुबारे से मारपीट मामले में होगी पेशी देरात अतीक को लखनओ लाया गया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको लखनओ से बता रहे है गुजरात की साबरमती जेल में बंद है अतीक अहमद माफिया अतीक अहमद की लखनओ M.P.M.L.A. कोर्ट में आज पेशी होगी देवरिया जेल में लखनओ के कारोबारी से मारपीट के मामले में पेशी होगी देरात अतीक अहमद को लखनओ लाया गया है गुजरात की साबरमती जेल में बंद है अतीक अहमद इस खबर पस नाबाली बच्ची के साथ दुशकर्म का प्रियास उननाओं से बड़ी खबर आपको बता रहे है दुशकर्म का प्रियास करने वाले मौलाना गिरफतार किये गए इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है मदर्से में पढ़ने गई थी पांच वर्ष की बच्ची पिता की तहरीर पर केस दर्ज हुआ पॉक्सो एक्ट के तहट मौलाना की खिलाफ केस दर्ज किया गया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं गंगाघाट कोतवाली शेत्र का मामला बताया जा रहा है नाबाली बच्ची के साथ दुषकर्म का प्रयास किया गया उन्नाओं से बड़ी खबर इस खबर पर जादा जानकारिक लिए हमारे समवादाता चैतन हम से जुड़ेंगे चैतन नाबाली बच्ची के साथ दुषकर्म का प्रयास किया गया क्या कुछ पूरा मामला है कि स्वयम जो एक मौलाना है उसके दवारा इस तरीके का प्रयास किया गया है फिलाल जो पिता है बच्ची के पिता थे उन्होंने तहरीर दे तो पास को एक के तहट पुलिस में मुकदमा दर्ज कर लिया है और लगातार जो है उसके जाज के बाद जो है पुलिस लगातार जो है दबिज देने का प्रयास कर रही है और गिरफतार करने का प्रयास कर रही है जी चैतन मौलाना के उपर क्या कुछ कारवाई की गई है पुलिस दोरा पास को एक्ट के तहद मकदमा दर्ज किया गया है और वहीं लगातार जो पुलिस है वो उसको मौलाना को गिरफतार करने का प्रयास कर रही है फिलाल तो पुलिस जात की बात कर रहे थी लेकिन जैसे ही दवाओ बना है तो उसके बात की बहुत जात की बात गिरफ्तारी की बात कह रही है कि लगातार जो है दविज दी जा रही है जी धने बाद चैतन तमाम जानकारियों के लिए CSE PSE पर अब चस्प होगी दवाओ की सुची लखनाओ से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दवाए खत्म होने पर रिकॉर्ड लगाया जाएगा बोर्ड पर इस वक्त की बड़ी खबर आपको लखनाओ से बता रहे हैं CMO कारियाले में सभी CSE PSE को भीजे गए हैं निर्देश CSE PSE पर अब चस्प होगी दवाओ की सुची लखनाओ से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दवाए खत्म होने पर रिकॉर्ड लगाये जाएगा बोर्ड पर CMO कारियाले से सभी CSE PSE को भीजे गए हैं निर्देश DPCM बिर्जेस पाठक ने की मुलाकात दिली से इस वक्त की बड़ी खबर राष्टपती द्रौपती मुर्मू से बिर्जेस पाठक ने मुलाकात की राष्टपती भवन में मुलाकात हुई DPCM बिर्जेस पाठक ने मुलाकात की दिली से बड़ी खबर आपको बता रहे है राष्टपती लखनव में फिर से गैंग रेप की वारदा सामने आई है लखनव से आपको बड़ी खबर बता रहे है लखनव में 90 घंटों के अंदर रेप का चौथा केस सामने आया है महानगर शेत्र में डॉक्टर और वाड वाड पर रेप का केस दर्ज हुआ है बिहोशी का इंजक्शन लगा कर युफ्टी के साथ गैंग रेप किया गया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको लखनव से बता रहे है महानगर कोतवाली में दर्ज हुआ है केस बहुराओ देवरस अस्पताल का मामला बताया जा रहा है राजधानी लखनव में फिर से गैंग रेप की वारदास सामने आई है लखनव में नब्बे घंटों के अंदर रेप का चौथा केस आया है महानगर शेत्र में डॉक्टर और वारद बॉई पर रेप का केस दर्ज हुआ है बिहोशी का इंजेक्शन लगा कर युप्ती के साथ गैंग रेप किया गया महानगर कोतवाली में दर्ज हुई है केस भावराओ देवरस अस्पताल का मामला बताया जा रहा है चलती कार में लगी भी सड़ाग नोड़ा से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कार को आग ने जलाक कर किया खाक कार चालक ने कूद कर अपनी जान बचाई कार में आग लगने से हड़ कम्प मचा सेक्टर बासट का मामला जड़ा से आपको बड़ी खबर बता रहे हैं सेक्टर बासट का मामला हाई कोट की लगनव बेंच ने नराजगी जटाई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं डेंगू मरीजो को लेकर हाई कोट ने नराजगी दिखाई हाई कोट की बेंच ने नगर निगम से सवाल किये हैं हाई कोट ने नगर निगम को 48 घंटे का समय दिया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं 21 अक्टूबर को देना होगा नगर निगम को जवाब प्लाजमा उपलब्दता पर सरकार से पूछा सवाल मैन पावर और मशीन ने मुहिया कराने की निर्देश दिये गए हैं इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं प्रियाग राज दोरे पर मुख्यमंत्री योगी आदितनार करीब साड़े बारा बज़े सीम योगी पहुचेंगे प्रियाग राज संग प्रमुक मोहन भागवस से मुलाकात करेंगे सीम 16 से 19 सक्टूबर तक चली आर एसेस की कारेकारी मंडल बैठक मंडल की बैठक में शामिल थिसंग प्रमुक मोहन भागवस 22 सक्टूबर को प्रियाग राज से रवाना होंगे मोहन भागवस प्रियाग राज दौरे पर मुख्य मंत्री योगी आदितनाथ इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं करीब साड़े बारा बजे योगी पहुचेंगे प्रियाग राज संग प्रमुक मोहन भागवस से मुलाकात करेंगे सोला से उन्हीं सक्टू बढ़ता कार एसस की कारकार नी बैठक मंडल की बैठक में शामिल थे संग प्रमुक लेटा नुएडा के तिलपता चौक पर हुआ हादसा इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कार की कैंटर के साथ हुई जोरदार टक कर खड़े कैंटर में तेजर अवतार कार ने मारी टककर इस वक्त की बड़ी खबर आपको ग्रेटा नुएडा से बता रहे हैं कार चालक की गाड़ी में फसे होने की आश्वंका मौके पर भीड ने देखिस्थानी पुलिस को सूचना दी पांच करोर दियों से जग्मक किये जाएंगे आज गाओं इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जल जीवन मिशन हर घर जल दिवाली मनाने के अनूठी पहल गाओं में हर घर जल योजना के तहट कनेक्शन दिये गए हैं 51 लाग परिवारों को शुद्ध पिये जल से जोड़ने का लक्ष पूरा हुआ आज के दिन पांच करोड दियों से गाओं को किया जाएगा रोशन गाजिपूर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है इस वक्त की बड़ी खबर आपको गाजिपूर से बता रहे हैं शातिर अप्राधी महेश चंद यादव पुलिस मुद्भेड में घायल हुआ है घायल बदमाज जनपद आजमगड के में महिनगर का रहने वाला बताया जा रहा है खाना शादियाबाद सादात और एसोजी गाजिपूर की घटना बताया जा रही है घायल बदमाज के पास कई अवैद असलहे बरामत किये गए है घायल बदमाज को सीएस्टी सेथपूर में भरती कराया गया है लकनाओ में एल्डिये की बड़ी कारवाई अवैद निर्माट के खिलाब अभियान तेज हुआ है छे हजार वर्ग मीटर में हो रही अवैद प्लाटिंग भस्न की गई ल्डिये ने चार दिवारी और अधूरे मकान गिराए है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है मकानों को मानकों को ताक पर रखकर हो रही अवैद प्लाटिंग बिना ले आउट और नक्सा पास करवाई हो रही थी प्लाटिंग प्रिश्ना नगर में बने ऐसेस जनवासा होटल भी हुआ सील चार साल पहले बिना नक्सा पास होटल का हुआ था निर्मार्ट सरोजनी नगर गोसाई गंज दूबग्गा का मामला आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार